हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA tricky classes. Friends, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके लेखपाल एग्जाम के लिए हिंदी के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग क्लास को अपनी सपोर्ट करें, क्लास को मिल के शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले अपनी क्लास को आप लोग शेयर कर दें। तो फ्रेंड्स, आपका पहला प्रश्न है कि नीर भरे नीत प्रति रहे तौ ना प्यास बुझाई, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो नीर भरे नित प्रति रहे तौ ना प्यास बुझाई, इसमें अलंकार कौन सा है बताएं। आपके ऑप्शंस हैं अतिशयोक्ति, विशेषोक्ति, विभावना या उपमा। तो इन पंक्तियों में हमारा विशेषोक्ति अलंकार है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर, विशेषोक्ति अलंकार। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका कि जहां किसी वस्तु का लोक सीमा से इतना बढ़कर वर्णन किया जाए कि वह असंभव की सीमा तक पहुंच जाए, वहां अलंकार होता है। बहुत ही आसान प्रश्न है, तो बताएं कि वहां पे हमारा कौन सा अलंकार होगा। यदि किसी चीज का वर्णन इतना बढ़ा चढ़ा के कर दिया जाए कि ऐसा प्रतीत होने लग जाए कि यह चीज ऐसा होना असंभव है, संभव ही नहीं है, तो ऐसी स्थिति में हमारा कौन सा अलंकार होता है? आपके ऑप्शंस हैं अतिशयोक्ति, विरोधाभास, अत्युक्ति या उत्प्रेक्षा। तो यहाँ पे हमारा अत्युक्ति अलंकार होता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer friends option C हो जाएगा हमारा आंसर, अत्युक्ति। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों, अगला प्रश्न है <clears throat> वह शर इधर गाड़ियों गुड़ से भिन्न जैसे ही हुआ, धड़ से जयद्रथ का उधर सिर छिन्न वैसे ही हुआ। इन पंक्तियों में कौन सी अतिशयोक्ति है? आपके ऑप्शंस हैं असंबंध अतिशयोक्ति, संबंध द्वितीयोक्ति, सॉरी संबंध अतिशयोक्ति, आक्रमक अतिशयोक्ति या अन्यात्मक अतिशयोक्ति। बताएं। तो इसमें जो है आक्रामक अतिशयोक्ति है। ठीक है, ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है इस क्वेश्चन का उनके लिए। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका, ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न है किसी युक्ति से समर्थित की गई बात में कौन सा अलंकार होता है? तो व्यतिरेक, प्रतिवस्तुपमा, दृष्टांत या काव्यलिंग। बताएं कि किसी युक्ति से समर्थित की गई बात में कौन सा अलंकार होता है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा आंसर हमारा काव्यलिंग। ठीक है, तो किसी युक्त से समर्थित की गई बात में काव्यलिंग अलंकार होता है, याद रखेंगे। अच्छा क्वेश्चन है, option D is the right answer. चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, उतर नहाए जमुन जल सो शरीर समश्याम, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उतर नहाए जमुन जल सो शरीर समश्याम, इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है बताएं। आपके ऑप्शंस हैं उपमा, प्रतीप, विशेषोक्ति या विभावना। ऑप्शन बी प्रतीप, जिसमें हमारा प्रतीप अलंकार है। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड, प्रतीप अलंकार। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि माँ के शुचि उपकारों का जीवन में अंत नहीं है, निस्वार्थ साधना पथ पर माँ जैसा संत नहीं है। उपर्युक्त काव्य पंक्तियों में पंक्तियों में मुख्य रूप से कौन सा अलंकार लक्षित हो रहा है बताएं। आपके ऑप्शंस हैं विभावना, विशेषोक्ति, प्रतीप या अनन्यव्य, बताएं। तो इसमें हमारा प्रतीप अलंकार है। ठीक है, अगर रस पूछता तो वात्सल्य रस हो जाता है ना। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि बूंद आघात सहाय गिरि कैसे, खल के बचन संत सह जैसे में अलंकार, इसमें कौन सा अलंकार है बताएं। उपमा, उदाहरण, उत्प्रेक्षा या रूपक। बूंद आघात सहाय गिरि कैसे, खल के बचन संत सह जैसे। ऑप्शन बी उदाहरण, क्योंकि इसमें देखिए उदाहरण दिया जा रहा है कि जो बूंद का आघात है, जैसे पहाड़ सहता है, ठीक है, पहाड़ कैसे कैसे सहता है, जिस प्रकार एक खल अर्थात दुष्ट, तो दुष्ट के वचन जिस प्रकार एक संत सहता है, ठीक उसी प्रकार जो पहाड़ है, गिरी है, ठीक है, वही जो है बूंद के जो आघात है उनको सहता है। ऑप्शन बी जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न है कि बीत विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा तराघट उषा नागरी, इनमें कौन सा अलंकार है बताएं। उत्प्रेक्षा, उपमा, रूपक या उपमेयोपमा।
तो सम सी समाना, जहां भी वर्ड आपके आते हैं मैंने आपको बताया वहां पे हमारा उपमा अलंकार होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर, उपमा अलंकार। एक सेकेंड, बीत विभावरी जागरी, यस, इसमें हमारा रूपक अलंकार है, उपमा नहीं, इसमें हमारा रूपक अलंकार है, सॉरी। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि फूले कास सकल मही छाई, जनु बरसा ऋतु प्रकट बुढ़ाई। तो इसमें कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा, उपमा, रूपक या श्लेष। तो फूले कास सकल मही छाई, जनु बरसा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, इनमें बताएं कौन सा अलंकार है? तो इसमें हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार है। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer friends option A हो जाएगा हमारा आंसर। तो इनमें हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार है, यह आप याद रखेंगे। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है आपका कि या मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरोंगी। तो या मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरोंगी, अब इसमें कौन सा अलंकार है? बहुत ही आसान है, कोई गलत नहीं करेगा। आपके ऑप्शन है रूपक, यमक, उपमा या उत्प्रेक्षा। तो यहाँ पे अधरान अधरान वर्ड का दो बार प्रयोग हुआ है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे हमारा यमक अलंकार है, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे हमारा यमक अलंकार है। ओके, चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरकता हेतु, पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरकता हेतु, उपयुक्त पंक्तियों में अलंकार है, इनमें कौन सा अलंकार है बताएं। आपके ऑप्शन है अनुप्रास, यमक, श्लेष या या उपमा। तो इन पंक्तियों में हमारा अनुप्रास अलंकार है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा आंसर अनुप्रास अलंकार। ओके, चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है कि जहां शब्दों, शब्दांशों या वाक्यांशों की आवृत्ति हो किंतु उनके अर्थ भिन्न हो, वहां निम्नलिखित अलंकार है। तो श्लेष, वक्रोक्ति, यमक या रूपक। तो जहां शब्दों, शब्दांशों या वाक्यांशों की आवृत्ति हो किंतु उनके जो अर्थ हैं वो भिन्न भिन्न निकल रहे हों, तो ऐसे में हमारा कौन सा अलंकार होता है बताएं।
तो यहाँ पे हमारा यमक अलंकार होता है, ठीक है, यानी कि एक शब्द की आवृत्ति बार बार हो लेकिन उनके जो अर्थ हैं वो भिन्न भिन्न निकलते हों, ठीक है ना। चलिए साथियों, अगला प्रश्न है कि मुख रूपी चांद पर राहु भी धोखा खा गया, पंक्ति में अलंकार है। तो वक्रोक्ति, उपमा, रूपक या श्लेष। तो चा मुख रूपी चांद पर राहु भी धोखा खा गया, इन पंक्तियों में अलंकार कौन सा है बताएं बताएं। तो इसमें हमारा रूपक अलंकार है, ठीक है, ऑप्शन डी सी प्लेस पे है रूपक अलंकार। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। साथियों, अगला प्रश्न है आपके सामने की जहां बिना कारण के कार्य होना पाया जाता है वहां कौन सा अलंकार होता है? तो विरोधाभास, विशेषोक्ति, विभावना या भ्रांतिमान। बताएं, जहां बिना कारण के कार्य होना पाया जाए वहां अलंकार कौन सा होता है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विभावना। ठीक है, जहां बिना कारण के कार्य होना पाया जाता है वहां पे हमारा विभावना अलंकार होता है। ओके, याद रखेंगे, option C is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जहां उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है वहां कौन सा अलंकार होता है? ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए कि जहां उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है वहां अलंकार कौन सा होता है? ऑप्शन है आपके यमक, श्लेष, भ्रांतिमान या संदेह। वहां पे हमारा भ्रांतिमान अलंकार होता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा आंसर। तो वहां पे हमारा भ्रांतिमान अलंकार होता है, याद रखेंगे। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि भारत के सम भारत है में कौन सा अलंकार है? अच्छा क्वेश्चन है। तो भारत के सम भारत है, इसमें अलंकार कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं रूपक, अनन्वय, उपमा या यमक। बताएं। तो भारत के सम भारत है, इसमें फ्रेंड्स हमारा अलंकार है ये है अनन्य सॉरी अनन्वय अलंकार। कौन सा? अनन्वय अलंकार इसमें है। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं दोस्तों इस क्लास का अगला प्रश्न।
ये क्वेश्चन आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा। प्रश्न है आपका, पूत कपूत तो क्यों धन संचय और पूत सपूत तो क्यों धन संचय। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है बताएं। आपके ऑप्शंस हैं छेकानुप्रास, लटानुप्रास, वृत्त्यानुप्रास या अंत्यानुप्रास। तो पूत कपूत तो क्यों धन संचय, पूत सपूत तो क्यों धन संचय, इन पंक्तियों में अलंकार बताएं कौन सा है। इन पंक्तियों में हमारा <clears throat> लटानुप्रास अलंकार है। Option B is the right answer, लटानुप्रास अलंकार। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। डियर फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है, उस तपस्वी से थे लंबे, उस तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है बताएं। आपके ऑप्शंस हैं अनुप्रास, प्रतीप, रूपक या यमक। तो उस तपस्वी से थे लंबे थे देवदार दो चार खड़े, बताएं इनमें कौन सा अलंकार है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर हमारा फ्रेंड्स, प्रतीप। तो इनमें कौन सा अलंकार है? प्रतीप अलंकार है। Okay, option B is the right answer of this question, Prateep. चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। तो रेखांकित में कौन सा अलंकार है? आपके ऑप्शंस हैं अनुप्रास, यमक, रूपक या श्लेष। बताएं फ्रेंड्स। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून, इसमें हमारा श्लेष अलंकार है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा आंसर हमारा। ठीक है, इसमें हमारा श्लेष अलंकार है, याद रखेंगे। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि पीपर पात सरिस मंडोला में अलंकार है। तो रूपक, उपमा, अनुप्रास, यमक, इनमें से बताएं फ्रेंड्स कि पीपर पात सरिस मंडोला इसमें अलंकार कौन सा है। वेरी इजी क्वेश्चन। तो पीपर पात सरिस मंडोला इन पंक्तियों में हमारा उपमा अलंकार है। Option B is the right answer of this question. कौन सा? उपमा अलंकार इनमें है। क्लियर? चलिए फ्रेंड्स ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ है? तो पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी। बताएं कि कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ है।
तो कौरवी भाषा का उदय जो है पश्चिमी हिंदी से हुआ है, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer friends option A हो जाएगा आंसर हमारा। तो याद रखेंगे कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ है, तो पश्चिमी हिंदी से। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए तो अब हम ले चलते हैं फ्रेंड्स आपको इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपका, मगही किस उपभाषा की बोली है? तो राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी या बिहारी, इनमें से बताएं कि मगही जो है किस उपभाषा की बोली है, कमेंट करें। चलिए तो मगही हमारी बिहारी की बोली है, ठीक है, ये बिहारी उपभाषा की बोली है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन डी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, बिहारी। चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, पूर्वी हिंदी का विकास इनमें से किस अपभ्रंश में हुआ है? तो ब्राचड, अर्धमागधी, खस या मागधी। बताएं पूर्वी हिंदी का विकास इनमें से किस अपभ्रंश में हुआ है, कमेंट करें। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, अर्धमागधी, ठीक है। तो पूर्वी हिंदी का विकास इनमें से किस अपभ्रंश में हुआ है? अर्धमागधी अपभ्रंश से। Option B is the right answer. अगला प्रश्न है कि बिहार की राजधानी पटना किस बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है? तो मैथिली, भोजपुरी, मगही या अंगिका। इनमें से बताएं कि बिहार की राजधानी जो पटना है ये किस बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है, बताएं। Magahi. Okay, option C is the right answer, Magahi. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि हिंदी किस परिवार की भाषा है? तो सामी हामी, भारोपीय, काकेसी या पापुई। इनमें से बताएं फ्रेंड्स कि हिंदी किस परिवार की भाषा है।
तो ये भारोपीय परिवार की भाषा है, ठीक है। Option B is the right answer of this question. तो हिंदी हमारी भारोपीय परिवार की भाषा याद रखेंगे। ओके, ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है कि भोजपुरी बोली की उत्पत्ति हुई है, तो अर्धमागधी अपभ्रंश से, मागधी अपभ्रंश से, शौरसेनी अपभ्रंश से या ब्राचड़ अपभ्रंश से। बताएं कि भोजपुरी की, भोजपुरी बोली की जो उत्पत्ति है ये किससे हुई है? तो ये हुई है मागधी अपभ्रंश से, ठीक है। भोजपुरी बोली की उत्पत्ति जो है मागधी अपभ्रंश से हुई, याद रखेंगे। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, मेवाती किस उपभाषा वर्ग की बोली है? पूर्वी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, बिहारी हिंदी या पहाड़ी हिंदी? कमेंट करें कि मेवाती किस उपभाषा वर्ग की बोली है। तो मेवाती हमारी राजस्थानी हिंदी की बोली है, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer friends option B हो जाएगा हमारा आंसर। तो मेवाती हमारी राजस्थानी जो है भाषा की बोली है, क्लियर। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? आपके ऑप्शंस हैं पश्चिमोत्तरी शौरसेनी अपभ्रंश, अर्धमागधी, नागर अपभ्रंश या मागधी। बताएं कि हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है, कमेंट करें। तो ये पश्चिमोत्तरी शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई बोली है। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका फ्रेंड्स इस क्वेश्चन के लिए। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ था, राज्य में हुआ माना जाता है? तो महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या गुजरात। बताएं कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में माना जाता है, बताएं।
ऑप्शन डी गुजरात। ठीक है, गुजरात राज्य में। ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है, कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो बंगला, पंजाबी, मराठी, गुजराती, इनमें से बताएं कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा आंसर, मराठी। ठीक है, तो फ्रेंड्स मराठी भाषा ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, मराठी। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? ऑप्शंस हैं आपके अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 344, अनुच्छेद 345 या अनुच्छेद 346। बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 343। ठीक है, ऑप्शन ए जिनका आंसर आया है सही उत्तर है। चलिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि भारत में हिंदी को संविधान की किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, बताएं। ऑप्शन ए धारा 343 आई। ठीक है, ऑप्शन ए अगर आपने चुना है इसका आंसर तो ये बिल्कुल सही उत्तर है आपका। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को संघ की राजभाषा का दर्जा मिला? तो अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 344, अनुच्छेद 345 या अनुच्छेद 346। बताएं कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को संघ की राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है, बताएं।
ये किया गया अनुच्छेद 343 के अंतर्गत। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा आंसर अनुच्छेद 343 के तहत। ओके, चलिए ले चलते हैं आपको आगे अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया है? 15 अगस्त 1947, 26 जनवरी 1950, 14 सितंबर 1949 या 14 सितंबर 1950। तो किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया था, कमेंट करें। ये लिया गया था 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। ऐसे में हमारा right answer friends option C होगा आंसर, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। ओके, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद 351 में किस विषय का वर्णन है? तो संघ की राजभाषा, उच्चतम न्यायालय की भाषा, पत्राचार की भाषा। ठीक है, तीन ही ऑप्शंस आपके सामने, तो याद रखेंगे कि संविधान के अनुच्छेद 351 में जो है हिंदी के विकास संबंधी निर्देश दिए गए हैं। ठीक है, हिंदी के विकास संबंधी निर्देश, इनमें से हमारा कोई भी ऑप्शन सही नहीं होगा। या तो ऑप्शन डी हम वही बना लें या तो ऑप्शन डी बना लें। इनमें से कौन सा जो है हमारा मतलब ऑप्शन ई बना लें, इनमें से कोई नहीं। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों कि देवनागरी लिपि का विकास माना जाता है, तो देववाणी से, खरोष्ठी से, ब्राह्मी से या सिंधु लिपि से। तो हिंदी का विकास किससे मानते हैं? सॉरी, देवनागरी लिपि का विकास, देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से माना जाता है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। देवनागरी लिपि से जो हिंदी का विकास, सॉरी, देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से माना जाता है। अगला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? तो बताएं, अभी इसको हम लोगों ने डिस्कस किया। तो देवनागरी लिपि का जो विकास है ये ब्राह्मी लिपि से हुआ माना जाता है। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन बी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। सेम क्वेश्चन है आपका, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ? तो बस आपके ऑप्शंस को इधर उधर चेंज किया गया है, खरोष्ठी, फारसी, मराठी, ब्राह्मी। तो सबसे डिस्कस कर रहे हैं इसको हम लोग कि जो देवनागरी लिपि का विकास है ब्राह्मी लिपि से हुआ माना जाता है। ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन डी है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ब्राह्मी लिपि से। क्लियर? चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता है, तो हिंदी भाषा की लिपि होना, प्राचीन लिपि होना, अनेक भाषाओं की लिपि होना, या सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना, एक ध्वनि के लिए एक संकेत होना। देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता क्या है बताएं?
तो ये सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना और एक ध्वनि के लिए एक संकेत होना। Option D is the right answer of this question. चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका, यमुना का पर्यायवाची है। कालिंदी, भागीरथी, यामिनी या ऊपर कालिंदनी था या कालिंदी। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने होमवर्क में देंगे। इस क्वेश्चन को हम लोगों ने बहुत बार डिस्कस किया है आपके सामने, ठीक है। तो यमुना का पर्यायवाची क्या होता है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने कमेंट बॉक्स में देंगे। तो आप लोग एक बार प्लीज़ अपनी क्लास को शेयर भी कर दें। तो फ्रेंड्स प्लीज़ अपनी क्लास को एक बार आप, आप लोग शेयर कर दें। चलिए तो डियर फ्रेंड्स, देखते हैं अब हम इस आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निशीथ का पर्यायवाची नहीं है? तो रात्रि, रजनी, तम या निशा, इनमें से बताएं कौन सा निशीथ का पर्यायवाची नहीं है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी, तम। तो देखिए जो तम है ये हमारा निशीथ का पर्यायवाची शब्द नहीं होता है। तम का अर्थ होता है अंधेरा या अंधकार, ठीक है। तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया है बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। रात्रि, रजनी, निशा, विभावरी, तमी, ठीक है ना, ये सभी हमारे रात के पर्यायवाची होते हैं। इसके अलावा निशीथ का जो हमारा अर्थ होता है, जो निशीथ का उपयुक्त अर्थ होता है ये होता है आधी रात। क्या होता है? आधी रात। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है सूर्य का पर्यायवाची है। तो भास्वर, मार्तंड, प्रकाश या तेज। अब बताएं कि सूर्य का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। चलिए, तो सूर्य का पर्यायवाची होता है हमारा मार्तंड, ठीक है ना। क्या होता है? मार्तंड हमारा सूर्य का पर्यायवाची होता है। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन बी है बिल्कुल सही उत्तर है। इसके अलावा तरणी, आदित्य, ये सब भी हमारे सूर्य के पर्यायवाची शब्द होते हैं। ओके, चलिए तो डियर फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अरविंद का पर्यायवाची नहीं है? तो मिलिंद, पंकज, जलज या अंबुज, इनमें से कौन सा शब्द हमारा अरविंद का पर्यायवाची नहीं है? कमेंट करें।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मिलिंद। ठीक है ना, जो मिलिंद है ये हमारा अरविंद का पर्यायवाची नहीं होता है। अरविंद का पर्यायवाची हमारा कमल होता है। कमल, अरविंद, ठीक है ना, पंकज, जलज, अंबुज, ये सभी हमारे कमल के पर्यायवाची होते हैं। मिलिंद हमारा भौरा का पर्यायवाची होता है। <clears throat> किसका? भौरा का पर्यायवाची होता है हमारा मिलिंद। सो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन ए आया है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पर्यायवाची शब्द का अर्थ है। वेरी इजी। तो विलोमवाची, प्रतिलोमवाची, समानाभास या समानार्थी। कमेंट करें पर्यायवाची का विलोम क्या होता है। तो पर्यायवाची शब्द का अर्थ होता है हमारा समानार्थी। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer friends option D हो जाएगा हमारा आंसर। तो पर्यायवाची का विलोम क्या होता है? समानार्थी। क्लियर। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है आपके सामने, प्राची का पर्यायवाची शब्द है। कमेंट करें कि प्राची का समानार्थी यानी कि पर्यायवाची क्या होता है। प्राचीन, प्रकृत, पूर्व या प्रज्ञा। कमेंट करें कि प्राची का पर्यायवाची क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी, पूर्व। ठीक है, तो प्राची का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? ये पूर्व होता है, याद रखेंगे। Option C is the right answer of this question, पूर्व। क्लियर फ्रेंड्स। चलिए तो अब हम ले चलते हैं फ्रेंड्स आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है, तरंग शब्द का पर्यायवाची है। तो पुष्कर, कूल, जलधि, ऊर्मि। अब इनमें से कमेंट करें फ्रेंड्स कि तरंग का पर्यायवाची क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन डी ऊर्मि। तो तरंग का पर्यायवाची क्या होता है? तो तरंग का पर्यायवाची हमारा ऊर्मि होता है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन डी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। ठीक है, ऊर्मि हमारा तरंग का पर्यायवाची होता है। इसके अलावा पुष्कर हमारा तालाब का होता है, कूल हमारा किनारा का पर्यायवाची होता है, जलधि हमारा समुद्र का पर्यायवाची होता है। ठीक है, चलिए तो देखो दोस्तों अब हम देखते हैं आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, जंगल शब्द का पर्यायवाची है। तो प्रमोद, विश्रांति, कांतार या दिव। इनमें से बताएं फ्रेंड्स कि जंगल का पर्यायवाची क्या होता है।
तो कांतार। ठीक है डियर फ्रेंड्स, कांतार हमारा जंगल का पर्यायवाची होता है, ये आप याद रखेंगे। ऐसे में फ्रेंड्स जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए तो अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है, क्रोध का पर्यायवाची शब्द है। वेरी इजी क्वेश्चन, बताएं। तो संताप, अमर्ष, वैमनस्य या भीति, इनमें से बताएं कि क्रोध का पर्यायवाची क्या होता है। तो क्रोध का पर्यायवाची होता है अमर्ष। क्या होता है क्रोध का पर्यायवाची? तो क्रोध का पर्यायवाची अमर्ष होता है। ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, अमर्ष। Option B is the right answer. Clear friends? चलिए तो अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तो वितुंडा, दामिनी, चंचला या तड़ित, इनमें से कौन सा बिजली का पर्यायवाची नहीं है बताएं। देखिए इस क्वेश्चन का right answer friends option A होगा हमारा आंसर, वितुंडा। तो वितुंडा हमारा बिजली का पर्यायवाची शब्द नहीं होता है। ओके, वितुंडा हमारा हाथी का पर्यायवाची शब्द होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन ए आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, वितुंडा हमारा बिजली का नहीं बल्कि हाथी का पर्यायवाची होता है। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, प्रत्यक्ष का विलोम है। तो अपरोक्ष, परोक्ष, सुंदर या प्रत्यक्ष, सॉरी प्रत्यय, इनमें से आप कमेंट करें बताएं कि प्रत्यक्ष का विलोम शब्द हमारा क्या होता है। तो प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होता है। Okay, option B is the right answer of this question. प्रत्यक्ष का विलोम क्या होता है? प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होता है। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि सामान्य शब्द का विलोम है। तो श्रेष्ठ, सर्वज्ञ, साधारण या विशिष्ट, बताएं सामान्य का विलोम क्या होता है।
चलिए, सामान्य का विलोम हमारा होता है विशिष्ट। क्या होता है? विशिष्ट। क्लियर? चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। साधारण का क्या होता है? असाधारण। ठीक है, सर्वज्ञ का क्या होता है? अज्ञ। याद रखेंगे अज्ञ होता है। क्लियर? चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। श्रेष्ठ बच रहा है, श्रेष्ठ का विलोम हमारा निम्न होता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, अमर शब्द का विलोम है। तो मृत्य, मृत्यु, मरण या मृत्यु, इनमें से बताएं कि अमर का विलोम क्या होता है। अमर का विलोम हमारा मर्त्य होता है, मर्त्य होता है। क्लियर? सो ऑप्शन डी अगर आपने चुना है फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर, तो ये बिल्कुल सही उत्तर है आपका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है, उपकार शब्द का विलोम है। तो विकार, अनुपकार, अपकार या तिरस्कार, बताएं उपकार का विलोम क्या होता है। तो उपकार का विलोम हमारा अपकार होता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स, जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो अप, उपकार का विलोम क्या होता है? अपकार। ओके, चलिए डियर फ्रेंड्स ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है कि तिमिर शब्द का विलोम है। तो आलोक, किरण, रंगीन या रंगहीन, बताएं कि तिमिर का विलोम क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आलोक। ठीक है, तो फ्रेंड्स याद रखेंगे तिमिर का विलोम क्या होता है। तिमिर का विलोम हमारा होता है आलोक। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आया है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, उक्त शब्द का विलोम है। तो अनुक्त, उपयुक्त, अनुपयुक्त या उपर्युक्त, बताएं कि उक्त का विलोम क्या होता है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुपयुक्त। ठीक है, तो डियर फ्रेंड्स याद रखेंगे उक्त का विलोम हमारा होता है अनुपयुक्त। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आया है आंसर बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी आपका विलोम शब्द से ही संबंधित है। तो प्रश्न है दोस्तों, निर्दय शब्द का विलोम है, तो सहाय, सहृदय, सदय या सभय। बताएं कि निर्दय का विलोम क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सदय। ठीक है, तो क्या होता है? सदय होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए, तो निर्दय का विलोम क्या होता है? सदय। क्लियर। चलिए तो डियर फ्रेंड्स अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है आपका, उन्मीलन शब्द का विलोम है, तो अनुमीलन, निमीलन, अवमीलन या मीलन। बताएं उन्मूलन का विलोम क्या होता है। ऑप्शन बी निमीलन। ठीक है, तो उन्मीलन का विलोम क्या होता है? उन्मीलन का विलोम निमीलन होता है। ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आया है आंसर बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, उत्कर्ष शब्द का विलोम है, तो आकर्ष, अनुत्कर्ष, अपकर्ष या आकर्ष। बताएं उत्कर्ष का विलोम क्या होता है। उत्कर्ष का विलोम अपकर्ष होता है। ठीक है, क्या होता है? अपकर्ष। ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया है उत्तर बिल्कुल सही आंसर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। डियर फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, आविर्भाव शब्द का विलोम है, तो अनार्विभाव, विभाव, आविर्भाव या तिरोभाव। बताएं आविर्भाव का विलोम क्या होता है।
वेरी गुड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तिरोभाव। ठीक है, तो फ्रेंड्स आविर्भाव का विलोम होता है हमारा तिरोभाव। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। वेरी गुड, तो आविर्भाव का विलोम शब्द हमारा तिरोभाव होता है, ये आप याद रखेंगे। क्लियर? चलिए तो अब हम ले चलते हैं फ्रेंड्स आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, तो गरम, नरक, नरम, तीर्थ, इनमें से कौन सा हमारा तत्सम शब्द है, कमेंट करें। ऑप्शन डी तीर्थ। ठीक है, जो तीर्थ वर्ड हमारा है ये हमारा तत्सम शब्द का उदाहरण है। ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। वेरी गुड। चलिए देखते हैं फटाफट से इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न दोस्तों, अंगीठी का तत्सम है, तो अग्निका, अनिष्टिका, अग्निष्टिका या अग्निष्टिकी, बताएं। ऑप्शन सी अग्निनिष्ठिका। ठीक है, तो अग्निनिष्ठिका हमारा अंगीठी का तत्सम शब्द होता है। Option C is the right answer, अग्निष्ठिका। चलिए अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर या सूरज, बताएं इनमें से कौन सा तद्भव शब्द है? ऑप्शन डी सूरज। ठीक है, जो सूरज वर्ड है ये हमारा तद्भव शब्द का उदाहरण होता है। Option C is the right answer of this question, Suraj. Clear friends? चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो आंख, द्रग, नयन या नेत्र, अब बताएं इनमें से कौन सा हमारा तत्सम शब्द का उदाहरण नहीं है, कमेंट करें। डिस्कस किया हुआ क्वेश्चन कोई गलत नहीं करेगा। वेरी गुड, ऑप्शन ए आंख। ठीक है, तो आंख हमारा तत्सम शब्द नहीं है, आंख का तत्सम हमारा अक्ष होता है। क्या होता है? अक्ष होता है। बाकी द्रग, नयन, नेत्र ये सभी आंख के पर्यायवाची होते हैं। Clear? So option A is the right answer of this question, आंख। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न।
दोस्तों अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में तत्सम शब्द है, तो आ, कान, जीभ, मुख या दांत। आप बताएं इनमें से कौन सा हमारा तत्सम शब्द है। मुख हमारा तत्सम शब्द होता है, मुख का तद्भव हमारा मुंह होता है। ठीक है, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया है, वेरी गुड। चलिए तो अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन शब्द तद्भव है? तो मधुप, मधुकर, भ्रमर या भंवरा, इनमें से कौन सा तद्भव शब्द है बताएं। ऑप्शन डी भंवरा। ठीक है, ये हमारा तद्भव शब्द शब्द है। बाकी मधुप, मधुकर, भ्रमर, मिलिंद, ठीक है ना, चंचरीक, शिलीमुख, ये सभी हमारे भंवरा के पर्यायवाची होते हैं। क्लियर? ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आया है, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है श्रृंगार शब्द का तत्सम है। देखिए श्रृंगार का तत्सम श्रृंगार होता है, वर्तनी हमारी ये सही होती है। ओके, चलिए डियर फ्रेंड्स, अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो क्लास को लाइक कर दें, सब लोग क्लास को शेयर कर दें, क्योंकि अब कुछ ही क्वेश्चंस बस बचे हुए हैं आपके सामने। दोस्तों अगला प्रश्न है हल्दी शब्द का तत्सम है, तो हल्दी, हल्दी, हरिद्रा या हल्दिका, बताएं हल्दी का तत्सम क्या होता है। हल्दी का तत्सम हमारा हरिद्रा होता है। क्या होता है? हरिद्रा। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। माय डियर फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है गेहूं शब्द का तत्सम है, तो गोधूम, गोहूं, गोहुम या गोधूम, बताएं गेहूं का तो तत्सम शब्द हमारा क्या होगा। तो गेहूं का तत्सम तत्सम हमारा गोधूम होता है। क्या होता है? गोधूम होता है। ऑप्शन ए ऐसे में जिनका आंसर आया है, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। साथियों अगला प्रश्न है आपका खंडहर का तत्सम शब्द है, तो खंड खंडहर, खंडघर, खंडग्रह या खंडघर, खड़हर, बताएं खंडहर का तत्सम क्या होता है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, <clears throat> खंडग्रह। तो खंडहर का तत्सम हमारा खंडग्रह होता है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, खंडग्रह। ओके फ्रेंड्स, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, वह श्रेष्ठ उपासक है, उपासक है में विशेष है। तो वह श्रेष्ठ उपासक है, इसमें विशेष शब्द कौन सा है? वह श्रेष्ठ उपासक या है, इसमें जो उपासक है, उपासक, ये हमारा विशेष शब्द है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आया है, वेरी गुड। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं। बताएं उपर्युक्त में कितने विशेषण और कितने विशेष हैं? ऑप्शन है आपके दो विशेषण दो विशेष, तीन विशेषण दो विशेष, चार विशेषण तीन विशेष या चार विशेषण और दो विशेष। बताएं। ऑप्शन डी चार विशेषण और दो विशेष इसमें प्रयुक्त हैं। क्लियर? ऑप्शन डी अगर आपने चुना है इस क्वेश्चन का आंसर, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं में प्रयुक्त विशेषण है। इसमें कौन सा विशेषण है? सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण या परिमाण बोधक विशेषण? बताएं। तो विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं, इसमें हमारा गुणवाचक विशेषण ये। Clear? Option B is the right answer, गुणवाचक विशेषण। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन शब्द विशेषण नहीं है? उत्कृष्ट, निष्कृष्ट, दृष्ट या विषाद? बताएं। ऑप्शन डी विषाद। देखिए विषाद इसमें विशेषण नहीं है, यह एक संयुक्त क्रिया है। विषाद शब्द हमारा संयुक्त क्रिया के अंतर्गत आता है। सो ऑप्शन डी अगर आपने चुना इसका आंसर, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में से जो शब्द विशेषण नहीं है उसका उल्लेख कीजिए। सज्जन, दुर्जन, सुकुमार या मानस, इनमें से कौन सा विशेषण नहीं है बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा आंसर मानस। तो जो मानस वर्ड है ये हमारा विशेषण नहीं होता है। क्लियर? ऑप्शन डी अगर आप, आप, आपने चुना है इसका आंसर, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अब बताएं निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? आगामी, शांत, काला या तुम। बताएं इनमें से कौन सा विशेषण नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा तुम। जो तुम है ये विशेषण नहीं, ये सर्वनाम होता है। ओके, ऑप्शन डी चुना है अगर आपने आंसर इसका, वेरी गुड। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि विशेष शब्द है, तो ललिता, लंबा, सुंदर, लघु। बताएं इनमें से कौन सा विशेष शब्द है? ऑप्शन डी लघु। तो लघु हमारा विशेष शब्द होता है। Clear? Option D is the right answer. अगला प्रश्न है निम्नलिखित में विशेष पद है, तो उमा, कालिमा, मधुरिमा, महिमा, इनमें कौन सा विशेष है बताएं? उमा। साथियों आपका सेकंड लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में विशेषण पद है। अब आपको विशेष नहीं बल्कि विशेषण बताना है। तो उपासना, उद्गार, आयातलोचना या वंदना, इनमें से कौन सा विशेषण पद है बताएं? तो ऑप्शन ए उपासना हमारा विशेषण पद है। चलिए फ्रेंड्स आज के हमारी इस क्लास में इतना ही। तो फ्रेंड्स आशा करेंगे क्लास को काफ़ी अच्छी लगी होगी। सब लोग प्लीज़ अपनी क्लास को लाइक और शेयर कर दें। तो मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सेफ रहें। Take care friends, bye bye.